200cc सेग्मेंट में अब बहुत सारे बाइक्स नहीं बची है कुछ ऐसी चंद बाइक्स हैं जो 200cc सेग्मेंट को बचा कर रखा है उनमें से ही एक है बजाज पलसर NS200 value for money सेग्मेंट में एक ऐसी बाइक जो अपने price सेग्मेंट में बहुत अच्छा खासा power आप कौफर करता है एक thrill आप कौफर करता है लेकिन कोई भी बाइक लेने से पहले हमें उसकी service cost के बारे में maintenance cost के बारे में जानना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है तो अगर आपके list में NS200 है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादी important होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आप इस bike को 2-5 साल रखते हैं proper servicing कराते हैं तो कितना service cost आपका आने वाला है हर एक service में क्या कुछ parts change होंगी, parts की price क्या है, सारी details आज इस वीडियो में हम देने वाले हैं वीडियो शुरू करने से पहले गाड़ी ये चैनल को subscribe करके bell notification को please press कर लिए शुरू करते हैं first service cost से first service में आपको जाना है गाड़ी खरिदने के 500 km के बाद या फिर एक महीने के बाद बजाज की तरप से नया गाड़ी लेने पर पहला जो तीन service है वो labor cost free रहता है तो first service में आपका खर्चा होने वाला है 540 रुपे इसमें आपको दो चीजे चेंज होंगी oil filter जो की है 130 रुपे का engine oil 410 रुपे का next second service में आपको जाना है 45,000 km ये फिर 8 महीने के इंटर्वल पे ये भी एक labor cost free service है और इसमें आपका खर्चा आने वाला है 410 रुपे इस service में आपका सिर्फ और सिर्फ engine oil change होगा third service में आपको जाना है 9,500 km ये फिर 12 महीने के इंटर्वल पे ये भी एक free service है और इसमें आपका cost आने वाला है 540 रुपे oil filter का 130 रुपे engine oil का 410 रुपे fourth service में आपको जाना है 14,500 km ये फिर 16 महीने के इंटर्वल पे ये एक paid service है यानि कि इसमें आपको labor cost देना होगा इसमें आपकी total तीन चीजे चेंज होंगी fuel filter जो की 160 रुपे का है fuel pipe जो की 110 रुपे का है air filter जो की 260 रुपे का है साथ-साथ में आपको labor cost देना है जो की 472 रुपे का है fifth service में आपको जाना है 19,500 km ये फिर 20 महीने की इंटर्विल पे ये भी एक paid service है और इसमें आपका total खर्चाने वाला है 1162 रुपे इसमें आपका total दो चीजे चेंज होंगी oil filter 130 रुपे engine oil 410 रुपे और साथ-साथ में labor cost आपको देना है 472 रुपे sixth service में आपको जाना है 24,500 km ये फिर 24 महीने की इंटर्विल पे ये भी एक paid service है और इसमें आपका total खर्चाने वाला है 882 रुपे इसमें सिर्फ और सिर्फ आपके गाड़ी का engine oil डाला जाएगा जो कि 410 रुपे है साथ-साथ में आपको labor charge भी देना है क्योंकि paid service है जो कि है 432 रुपे सेवन्थ जो service है वो एक major service है सेवन्थ service में आपका थोड़ा बहुत जादा खर्चा भी होने वाला है और वो सेवन्थ service होगा 29,500 km ये फिर 28 महीने की इंटर्विल पे इसमें आपका spark plug change होगा जो की 190 का है fuel filter change होगा 160 का है fuel pipe change होगा 110 का है air filter भी change करना है 260 रुपे का total अगर आप कुल मिला कर देखे तो 1862 रुपे होता है सेवन्थ service का charge अब 28 महीनार 29,500 km गाड़ी को चलाने के बाद आपका total service cost आने वाला है 6,398 रुपे इसके उपर आपको 18% GST tax भी देना है तो tax को अगर आप जोड ले तो total कुल मिला के एक rough amount बन जाता है 7,550 रुपे अगर आप गाड़ी को यानि की Pulsar NS200 को 2 साल से ज़्यादा थोड़ा ज़्यादा रखते हैं तो इसमें आपका total service cost देना है 7,550 रुपे तो दोस्त आशा करता हूँ service cost के बारे में जो मैं वीडियो बना रहा हूँ वो आपको पसंद आ रहे हैं अगर पसंद आ रहे तो प्लीज वीडियो को लाइक किया कीजिए साथ साथ में subscribe कीजिए गाड़ी यान चैनल को bell notification को please press कर लिए इसी तरह के वीडियो आगे पाने के लिए